हलो एब्रीवन मैं हूँ रूची और डूइट पित रूची में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगी कि आप डबल साइड़ मास्क के कैसे बना सकते हैं वो भी बिना सिलाई मसिन के तो आइए फिर देखते हैं कि कैसे बनता है मास्क बनाने के लिए जो कपड़ा लिया है मैंने उसकी लंबाई यहां पर 16 सेंटीमीटर रखेंगे और इसकी चोड़ाई 27 सेंटीमीटर रखेंगे और एक दूसरे के उपर कपड़े रखके इसको फोल्ड कर देंगे और एक बार और फोल्ड कर देंगे और अब हम करेंगे मास के काटनी के लिए यहां पर एक 3 cm पर एक निसान लगाएंगे इस निसान पर कटिंग नहीं करेंगे यहां पर दो सेंटीमीटर पर एक निसान लगाएंगे यहां पर तीन सेंटीमीटर पर एक निसान लगाएंगे और एक तिर्ची लाइन खीचेंगे अगर आपके पास इंची टेप नहीं है तो आप सकेल से भी मार्किंग कर सकते हैं एक गोलाई में इस तरीके से अब जो निसान हमने लगाया है उस पर हम कटिंग करेंगे अब हम यहां पर सिलाई करेंगे मैंने यह पर स्वी धागे से सिलाई की है अगर आपके पास सिलाई मसीन है तो आप सिलाई मसीन से भी इसी तरीके से सिलाई कर सकते हैं सेम इसी प्रोसेस से हम इसको भी सिल लेंगे इसी तरीके से हमने अपना मास्क यह सिल लिया है अब हम इन दोनों को जोइंट करेंगे अब हम अपने मास्क के दौनों हिस्सों को ज्वाइंट करेंगे तो ज्वाइंट करने के लिए जो सीधे होंगे हमारी कपड़े के हिस्से उनको हम आपस में मिलाएंगे और जो उल्टे हिस्से होंगे उनको हम उपर रखेंगे और इस तरीके से मिला करके हम पूरी सिलाई कर और इसी सेम प्रोसेस हैं इस साइड भी सिलाई कर लेंगे बस मास्क हमने अपना दौनों तरफ से सिल लिया है अब यहां पर जो जगह बची थी इसमें हम इसको ऐसे करके सीधा कर लेंगे हम अपने मास्क को अब हम मास्क में एलास्टिक लगाएंगे मैंने आप पतली वाली इलास्टिक लिया इसकी लंबाई रखेंगे 7 इंच और इसको इस तरीके से हम कट करेंगे हमें 7-7 इंच के दो हिस्से चाहिए दोनों तरफ मास्क में लगाने के लिए यहां पर 2 cm पर 1 निसान लगाएंगे और इसको अंदर की तरफ हम फोल्ड कर देंगे इलास्टिक अंदर करके हम सिलाई लगाएंगे यहां पर इस तरीके से अब हम यहां सिलाई लगा देंगे मैं ये मास्क लार्ज साइज का बना रही हूँ, एडल्ट के लिए ये मास्क बना रहा है, अगर आपको चाइल्ड के लिए या फिर टीनेजर के लिए मास्क बनाना है, तो उसकी क्या मेजर्मेंट होगी, वो मैंने अपने डिस्कुशन बॉक्स में दे दी है, उसको आप अब इस पर हम प्रेस कर लेंगे हमारा डबल साइड़ मास्क बनकर के तयार है आप इसको दॉनर साइट से लगा सकते हैं अगर आपको यह वीडिया अच्छा लगा होते हैं इसे लाइक करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरी प्रेस करें